है कवायथ चाहँ है कि सभसे से पहले हमारा चौन को सब्सक्राइब कर लें अगर आप इस वीडियो पूरा देखने वाले हैं नहीं भ 걸581 और यह सब्सक्राइब कर लो कि लोग देखते हैं लेकिन तो चलिए फिर बात कर लेते हैं हमारे exam के result के बारे में, तो आपको type क्या करना है, आपको type करना है ignore result, इसको type करके आपको एक web page खुलेगा इस तरीके से, तो यहाँ पर आपको देख रहा है ignore result term end, इसके उपर आपको बस click करना है, जैसे ही इसके उपर click करोगे, नीचे की तर enrollment number enter करना है, suppose आपका number कुछ भी है, जैसे मुझे मैं imaginary number डाल रहा हूं, suppose मुझे मेरा enrollment number है, और इसको डालने के बाद मैं सिर्फ और सिर्फ यहाँ submit के ओपर click करूँगा, आपका result जो है वो आपको show करने लगेगा, हलाकि मैंने imaginary number डाला था, इसके मुझे show नहीं कर रहा है, आपको पका show करेगा, क्योंकि आप सही number डालोगे, right, so आपको show करेगा, but लेकिन exam का जो result है, वो धीरे धीरे करके इगनू upload कर रही है, तो tension वाली कोई बात नहीं है, अगर कोई सी paper का नहीं हो पाया है अभी तक, तो आप थोड़ा wait कीजिए, definitely इगनू जो है उसको update कर करेगी, because आपने exam दिये है, तो definitely आपको उसका update वहाँ पर मिलेगा, but eventually मिलेगा, तुरंट नहीं हो पाता है, है ना, इगनू थोड़ा slow-slow करती है, eventually करती है, हर हफते में एक-एक करके या दो-दो करके वो लोग जो है डालते है, तो हर बढ़ाने की जुरत नहीं है, eventually वो हो सकते हो, and have some patience, इगनू में इस time को लेकर के थोड़ी सी देरी होती है, क्योंकि बहुत ही vast student base है, तो result को जो है, वो लोग एक साथ release नहीं करते है, तीरे-देरे करके release करते है, ताकि students को, you know, मिलता रहे है वो चीज़े, है ना, so tension नहीं लेना, eventually वो हो जाएगा, and if you have any query, question, just call me or WhatsApp me and I will definitely try to help you out, so thank you so much, keep watching, thank you.